Hi I Muniza Riaz welcome to GlitzVisionUSA तो इस वीक हमने Hum Kahan Ke Sachay Thay में देखा कि किस तरह से जो है ना मेहरीन जो है अपने, अपनी जो, अपने और असवद के बीच की बात को किस तरह से अपनी माँ से छुपाती है और उनको नहीं बताती है। वो जानना चाहती हैं कि भाई आ, वो जो है खुश है और वो कहती है हाँ खुश है, वो क्यों बताएगी अपनी बात ना उनको। और फिर उसके बाद जो है उन्हें जब पता चलता है कि भाई असवद है नहीं तो वो थोड़ा घबरा जाती हैं, जैसे माँ का कंसर्न होता है। लेकिन मेहरीन बात को कर लेती है कि भाई वो जॉब थी इसलिए जाना पड़ा और बात संभाल लेती है। यहाँ जो है ना, जो नानी है ना, आ, उनको अब अपनी बेटियों की याद आ रही है। वो जो नवासी थी वो भी चली गई है, पोती तो खैर इस दुनिया से ही चली गई है। तो वो जो एक चहल पहल थी घर की ख़त्म हो गई है और अब ये मशल के जाने की वजह से वो जा नहीं सकती हैं, तो वो शब्बो से कहती हैं। और शब्बो का जो है ना करेक्टर पहले से ही ऐसा था कि वो यहाँ से वहाँ ये उलझने पैदा करती ही थी और अभी भी वो अपनी बातों से जो है ना उन्हें कहती है कि भाई आप नहीं जा सकती हैं, क्योंकि वो एक वो फसाद डालने वाली जो पहले से भी थी अब ज़रा ज़्यादा खुल के दिखने लग गई है, क्योंकि दोनों लड़कियां जो चली गई हैं, मशल जो चली गई है, जो दिखती थी कि वो सारा फसाद कर रही है, वो हर चीज़ जाके लड़ रही है, बोल रही है, लेकिन उसका तो कुछ और ही मामला था मशल का। वो तो अपने डिफेंस में कि लोग जो है उसे जो कंपेयर करते थे उसकी वजह से वो अपने डिफेंस में जो है ना उसने वो हरबा आजमाया था कि वो मेहरीन को चोट पहुंचाएगी, उसके फादर का वो नाम लेगी, इस तरह से उसको करेगी, उसको तकलीफ़ पहुंचेगी, तो लोग जो हैं इसकी तारीफ़ करेंगे और उसको बुरा भला कहेंगे। तो एनीवे शब्बो जो है ना वो उनको कहती है कि भाई आप जो है ना नहीं जा सकते, अगर आप जाएंगी ना तो वो जो है ना शगुफ्ता, वो जो उनकी बहू है और बेटा, वो बहुत नाराज़ होंगे और वो जो है वो उन पर बहुत चिल्लाएंगी, गज़ब हो जाएगा, इस तरह से वो कह के जो है ना उनको रोकती है। वो जो है ना वो अपनी ट्रिक्स लगा रही होती हैं कि हम चले जाते हैं ना, हम बताएंगे नहीं ये सब, पर वो उन्हें नहीं, वो कहती है कि भाई नहीं हम फंस जाएंगे करके इस तरह से बात जो है ना, मगर उन्हें जाने नहीं देना चाहती है। और उनको जो है ना मेहरीन की याद आती है कि वह मेहरीन कहती है उनसे जब चली जाऊंगी ना तो याद आएगी, आपने सारी ज़िंदगी मुझे बड़ी तकलीफ़ दे बातें की हैं, आज भी आपकी ज़ुबान पर वो बातें मतलब वही बातें हैं। तो इस तरह का वो याद करती हैं, उनको मेहरीन याद आती है कि भाई जो भी था मैं उसे हर वक्त कड़वाई सुनाती रहती थी, लेकिन वो थी जो उनके हमेशा साथ रहती थी, उनकी हेल्प करती थी, और अब उन्हें अपनी बेटियां, अपनी नवासी सब याद आ रहे हैं। तो यहाँ जो है ना साले महरीन को चाह रही हैं कि भाई वो यूनिवर्सिटी चली जाए, वो ज्वाइन कर ले, क्योंकि वो घर में अकेली है, असवद तो बाहर चला गया है। अब जो है, मगर वो तो असवद तो उसे मना करके गया कि वो कहीं नहीं जा सकती है। और फिर ये कि अपना वो जेवर वगैरह भी उन्हें माफ़, वापस कर देती है और कहती है कि मुझे असवद ने कहा है कि मेरी कोई किसी चीज़ पे मतलब कोई हक नहीं है, मुझे आपको सारी चीज़ें लौटानी है। तो वो कहती है ना ज्वेलरी ना कपड़े कुछ भी नहीं तो वो दे देती है। और वो जो काला हैं वो मतलब बस सोचती हैं, देखती हैं कि मतलब कितना सहेगी ये लड़की वहाँ, हर सारी ज़िंदगी सहती आई है और अभी भी ये यहाँ मेरा बेटा भी इसे खुश नहीं रहने देना चाहता है। तो वो बस उसको देखती हैं, सोचती हैं और महरीन जो है ना अपनी असवद और मशैल की जो है ना पिक्चर को देखती है और फिर जो है ना वैसे हैट्स ऑफ़ क्या ज़बरदस्त म्यूज़िक है मतलब लिरिक्स हैं, सब बहुत ज़बरदस्त सॉन्ग है ये तेरे बिन। तो वही उसका आता है जब वो सोच रही होती है और शिकवा भी क्या करें। आ, तो वो जो है ना फिर वो कहती है महरीन, वो पिक्चर देखती है और फिर कहती है कि गलती हो गई मुझे तुम मुझसे मुझे तुम दोनों के बीच में नहीं आना चाहिए था। नहीं आती तो तुम ज़िंदा होती, ना आती तो मैं भी ज़िंदा होती। और ये बात बिल्कुल सही है, उसने तो कितना ट्राई किया वो, वो कि वो जो है इनके बीच ना आए और ये खुश रहे मतलब असवद और मशैल, और वो इसीलिए सफ़ान से शादी करना चाहती थी। लेकिन चीज़ें इस तरह से हुई कि उसने हाँ कर दी, जब उसने हाँ कर दी तो उसे गलत लगने लगा। और जब आपके बीच कोई कड़वाहट होती है ना तो कोई तीसरा आदमी उसका बड़ा फ़ायदा उठाता है, और ये फ़ायदा कोई उठा रहा था और इनके बीच में और कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर रहा था। तो एनीवेज असवद जो है ना कॉल करता है अपनी मॉम को, पर वो नहीं उठाती हैं। तो फिर वो जो है ये ये जो है शगुफ्ता जो है उनको पता चला है, तो वो जाके सास को मतलब वो उनको ही कह रही हैं कि आप सब मिले हुए हैं और इस तरह मतलब आपकी बेटी ने तो बहू ही बना लिया मेरी बच्ची के खातिर की। वो अपनी जगह सही है भाई, उनकी बेटी गई है तो उन्हें तो लगेगा ही। पहले मुझे ये लगता था कि उसने खुदकुशी की है, लेकिन जिस तरह से चीज़ें क्लियर हो रही हैं उसे साफ दिख रहा है कि उसका कत्ल ही हुआ है। और उसकी उससे देखा जाए तो ऑब्वियसली उनको तो अपनी लड़ाई में अपने ही पे इल्ज़ाम लगाएगा वो वो उस बंदे का सोचेगा भी नहीं, क्योंकि लड़ाइयाँ तो यहाँ चल रही हैं, तो वो इसी यहीं के लोगों पे इल्ज़ाम लगाएगा, तो उनको तो यही लगता है कि महरीन ने कत्ल किया है। तो वो तो जाके उनको क्वेश्चन करती हैं और फिर कहती हैं कि जिन्होंने भी मतलब मेरी बेटी तो कब्र में है ना, और मैं जिसने भी मतलब मेरी बेटी को दुख पहुँचाया है, वहाँ तक पहुँचाया है, तो मैं उनको खुश नहीं रहने दूँगी, मतलब वो कैसे खुश रह सकते हैं। तो वो अपनी जगह बिल्कुल सही है, उनका दुख बिल्कुल जायज़ है और वो माँ बाप की तकलीफ़ है क्योंकि उनकी बेटी चली गई है।
तो एनीवेज असवद जो है ना वो महरीन पे गुस्सा करता है, उसे ऐसा लग रहा है कि महरीन ने कुछ उनकी माँ को जो है ना ब्रेन वॉश कर दिया, जिसके से उनकी माँ जो है ना वो उनको फ़ोन नहीं उठा रही, उनसे बात नहीं कर रही। वो कह इनकार करती है कि भाई मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, वो सच्ची है, वो क्यों झूठ बोलेगी उससे। उसने बोल दिया। हाँ बहुत सी बातें वो नहीं बोलती, बोल रही है, इसका मतलब ये नहीं कि वो झूठी है, लेकिन वो बोल देती है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया और वो उसको शरप करके जो है ना फ़ोन बंद कर देता है। तो वो नौकरानी पूछती भी है लेकिन वो उसको बताती नहीं है और चुप सोच में रहती है, क्या बोलेगी किसी को भी। और देखा जाए तो अच्छा किया, अपनी बातें अगर आप किसी से भी करें तो फिर वो आपकी ज़िंदगी में और कितना जहर घोल सकता है। और स्पेशली ये होता है कि जो है ना अपनों की बातें ना किसी के भी सामने नहीं करनी चाहिए। इससे चौथा फ़ायदा, तीसरा फ़ायदा उठाता ही है। नानी को दिखाया है कि अब वो बाबा शब्बो को दे रही हैं, लेकिन फिर महरीन को देने लगती हैं, फिर उन्हें रियलाइज़ होता है कि महरीन और मशल दोनों भी नहीं है। ये बड़े जो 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 ये करते आए ना बचपन से चीज़ें, किसी के भी सामने अपने घर की, अपने बच्चों की बातें, और उससे क्या होता है वो शख्स आपका फ़ायदा उठा लेता है और आपके, जैसे मैंने बोला, कॉम्प्लिकेशन मोर क्रिएट करता है। तो महरीन जो है वो फिर खाला से पूछती कि भाई आप अपने बेटे से क्यों नहीं बात कर रही हैं? तो वो कहती हैं कि भाई मुझसे बदतमीज़ी करता है, मुझसे मेरी बात नहीं सुन रहा है, तो वो अपना गुस्सा वो करती हैं। फिर उनको ये होता है कि तुम्हारे साथ जो किया है, तो महरीन कहती है मेरी वजह से ना करें, मैं ढीठ हूँ। <laughs> सो वो ढीठ हो गई है, उसके लिए ना आप अपने रिश्ते वो नहीं करें, मैं तो सब सुन लूँगी। सैल उनकी खाला बोलती है सालिया कि रिश्ता तोड़ दो, कहती है फिर कहाँ जाएगी, मतलब वो जाएगी कहाँ, अभी तो एटलीस्ट एक छत है ना उसके पास, वो उसे इसका इतना बुरा ट्रीट भी नहीं कर रहा है, मार रहा नहीं है, कुछ नहीं कर रहा है, और ये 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 इतना सहन कर सकती है। और उसने बोल वो वहाँ इसीलिए रह रही है कि उसके पास एक छत तो है एटलीस्ट, माँ के पास जा नहीं सकती, वहाँ जा नहीं सकती, अब यहाँ एटलीस्ट है छत तो रहे। सफ़ान ने भी साथ छोड़ दिया, दोस्त के घर ऐसे जाके तो कितना रह लेगी। और शब्बो को ना दिखाया कि उसे गोलियाँ निकालती है वो, और वो I think pills हैं, नींद की ही हैं, जब शगुफ्ता आती तो छुपा लेती है पीछे। और फिर खुद को महरीन और मशल के साथ जो है ना याद करती है कि ये दोनों एक तरफ खड़ी हैं और ये बीच में ऐसे खड़ी है, तो वो याद रख करती है। और ये बचपन से भी अगर आपने फर्स्ट एपिसोड देखी तो उसको ज़रा दिखाया था ऐसा बातें करने वाला और इस तरह से क्रिएट करती है थोड़ी सी प्रॉब्लम्स। तो महरीन को फिर दिखाया वो एल्बम देख रही है और अपने जो है ना उसकी मॉम आती हैं तो वो पूछती हैं मतलब जैसे उनका कंसर्न है, जैसा उन्हें लग रहा है कि वो खुश है, असवद उससे खुश है, वो कहती है, भाई मुझे तो इस बारे में नहीं पता उनके बारे में। फिर वो कहती है, तुम्हारे चेहरे से खुशी नहीं दिख रही है। तो वो कहती है कि मेरा चेहरा ना पढ़ना छोड़ दें क्योंकि वो झूठा है, वो आपको सच नहीं बताएगा कि जो सच है वो वो नहीं बताएगा आपको। तो माँ को भी सोच में पड़ जाती है मतलब वो लड़की बचपन से ही ज़रा थी कहते ना मिच्योर सी थी थोड़ी तो वो अब और वो जिस तरह से डील कर रही है सारी चीज़ें, उसको आता है अपने अंदर का अपने अंदर रखने और चेहरे से भी ना दिखाए किसी को, वो उसने अपनी एक पर्सनैलिटी बना ली है और वही वो लोगों को दिखाती है। तो इसके लिए माहिरा खान को तो बहुत बहुत ज़्यादा मतलब प्रेज़ करना चाहिए जिस तरह से वो करेक्टर निभा रही हैं। महरीन का और वो इस तरह से बहुत ऐसे करेक्टर माहिरा बहुत अच्छा प्ले करती हैं। वो उन पर सूट भी बहुत करता है। इस पुलिस जो है वो महरीन को गिरफ़्तार करने जाती है और वो वहाँ होती नहीं है। और वो जो है ना बहन भाइयों में ही, भाई में कलेश हो जाती क्योंकि वो तो यही कह रही है ना कि भाई बहन के घर पुलिस कैसे लेके आ गई और भाई जो है उसे तो बस यही है ना मेरी बेटी की कातिल यही है महरीन, क्योंकि लड़ाई सामने ये दो कर रहे हैं तो यही होंगे और उनकी बेटी गई है तो वो अपनी जगह मतलब अपना दुख जो है वो इस तरह निकालने के बाद उसको किसी तरह से जो है ना पहुंचा दें सज़ा दिला दें। तो बहन तो क्वेश्चन करती कि भाई इस तरह कोई रेट क्यों पढ़ा रहे तो कहते हैं बहन से कि मेरी बेटी का के कातिल को बहू बनाया तो वो बस उसी बात से जो है ना उनको वो तकलीफ़ है और वो वो जैसे मैं कह रही हूँ कि फैमिलीज़ में ऐसा होता है कि अगर आप में कोई यूनिटी नहीं होना तो फिर इस वजह से एका नहीं हो तो फिर इस वजह से जो है ना लोग फ़ायदा उठाते हैं और फिर आपको आप ही के लोग गलत लगते हैं क्योंकि आप उनके ऊपर दूसरों को बहुत अहमियत दे देते हैं। महरीन तो वहाँ होती नहीं, वो छुप जाती है लॉन्ड्री रूम में, मगर सालिया को भी नहीं पता होता, पुलिस सब ढूंढती है, वो वहाँ होती नहीं है। तो फिर नाहिर नानी जो है वो मतलब वो जो सालेहा, ये ताहिर और राबिया, ये जो इनकी मॉम है, वो जो है ना, वो उनसे पूछती कि भाई इस तरह से तुम पुलिस लेके बहनों के घर चले गए, इज़्ज़त क्या रह जाएगी उन लोगों के सामने? तो वो कहते हैं, मुझे इज़्ज़त इज़्ज़त की परवाह नहीं है, जितनी इज़्ज़त देनी थी दे दी बहनों को, क्योंकि उसकी बेटी गई है ना तो उसका, उसको पता है इस टाइम वो लोग किससे गुजर रहे हैं, उनका गया है सब कुछ। और पर वो उनको बोलती है, उनकी जो बहू है शगुफ्ता, कहती है कि भाई हमें नसीहत ना दें, हमारे लिए सारी नसीहतें रह गई हैं, अगर इतना वो है तो अपनी बेटियों के पास चले जाएं, आप अपनी बेटियों के अगर यहाँ से चली जाएं अगर आपको हमारी परवाह नहीं है तो। और यही बात उनका बेटा भी बोलता है, तो वो बड़ी सोच में पड़ जाती हैं क्योंकि वो जानती हैं कि वो बेटियों के पास चली जाएंगी, लेकिन बेटों बहू ने जो खोया है उसके वो उनकी इस तकलीफ़ में उनको इस तरह से छोड़ के जाना सही नहीं है। और तो वो सोच में पड़ जाती हैं और जो है ना, सालिया जो है वो असवद को कॉल करके बहुत गुस्सा करती है, कहती है कि मतलब लॉयर का जो भी केस का है वो उससे बात करती हैं और बोलती हैं कि मतलब सेटल करो सब कुछ यहाँ आके। और फिर उसके बाद जो है ना मतलब एक तरह से ऑर्डर देती हैं, वो इतना गुस्सा होती हैं कि तुम्हारी वजह से हमको ख्वार होना पड़ रहा है मुझे और तुम्हारी बीवी को तो तुम आओ यहाँ पे सेटल करो और फिर उसके बाद do whatever you want. तो इस तरह से वो ऑर्डर दे देती हैं और महरीन अपने बाबा को याद करती है और वो अल्फाज याद करती कि जो उसके बाप ने कहे होते हैं उसको कि जो है ना ऊपर तक जाएगी और जो है ना फिर सब रश करेंगे। तो कहती है कि आज तुम्हारी बेटी पर कोई रश नहीं करता, तुम्हें नहीं जाना चाहिए था, काश तुम यहाँ होते। और सही बात है, एक बाप के जाने से एक इस तरह माँ और बाप का रिश्ता ख़त्म हुआ, फिर बाप चला गया तो उसके ऐसे उसको कितना भुगतना पड़ रहा है तो वही जानती है। वो माँ बाप जिनकी नज़रों में उनकी औलाद बहुत ऊपर तक जाती है, बहुत रश करते हैं, वो आज कहाँ है, कैसी हालात में है और सारे लोग उसे कैसा ट्रीटमेंट दे रहे हैं, वो वही जानती है। तो वो अपना दुख तो वो याद करती है। और जो इसकी माँ है महरीन की, वो तो बड़े गुस्सा होती है क्योंकि भाई पुलिस लेके आ गया तो वो ज़ाहिर सी बात है उन्हें तो गुस्सा आएगा ही। और वो जो है ना सालिया कहती मुझे नहीं बोलना चाहिए था, आ, मुझे भी कहाँ पता था कि पुलिस वहाँ चली जाएगी एनीवेज। तो वो कहती हैं कि मतलब मैं तो ना ना एक तरफ कुआँ एक तरफ खाई है, मैं तो फंस गई हूँ बीच में, एक तरफ बेटी है तो दूसरी तरफ शौहर है जो जीना जीने नहीं दे रहा है। तो वो महरीन कहती कि भाई आप मुझसे ताल्लुक़ ख़त्म करें और यहाँ नहीं आया करें और मेरी फ़िक्र ना करें इस तरह से, और आप उनके साथ ही रहें। तो सालिया वो कहती मैं क्या करूँ, तो सालिया भी बोलती कि भाई आप वही करें जो महरीन ने किया और हम महरीन को संभाल लेंगे। तो ठीक है भाई, ठीक बात है, अब तो महरीन की भी शादी हो गई है और वो अपनी खाला के पास है, सेफ़ है, अब आप अपना घर ही संभालें। माना माँ माँ को तो कहीं सुकून नहीं आता, माँ तो चली भी जाए ना दुनिया से तो उसकी रूह को तब भी बच्चों की फ़िक्र रहती है। तो वो माँ है, वो ऐसे फ़िक्र तो नहीं छोड़ देंगी, लेकिन अब एटलीस्ट वो खाला के हाथ में तो थोड़ी बेफिक्र तो हो सकती हैं। तो फिर जो है महरीन जो है ना वो असवद को कॉल करती है, तो बिज़ी जा रहा होता है, मगर फिर वो जब कॉल करती है मगर वो कुछ बोल नहीं पाती और असवद बड़ा गुस्सा होता है कि जब बात नहीं करनी हो ना तो मुझे कॉल नहीं किया करो, और वो बंद कर देता है। तो बेचारी चुप हो जाती है। तो वही है ना, वो बोल नहीं पा रही है और जो है ना वही चीज़ असवद को एक्चुअली परेशान कर रही है, क्योंकि वो बार बार उससे पूछता है कि क्या हुआ था, वो सच्चाई तुम्हारी तरफ से सुनिए, और वो उसे बता नहीं रही है, बिल्कुल भी नहीं बता रही है। तो वो अगर अपना सच नहीं बताएगी तो किस तरह से होगा, उसे बताना तो पड़ेगा ना, हर चीज़ ऐसे ले लेगी तो वो भी गलत होगा।
तो शब्बो जो है वो नानी से कहती है, ये सीन था क्योंकि वो आके उसको कुछ अंदर से परेशान कर रहा है, वो जानती है किसने क्या किया है। तो शब्बो जो है ना नानी से कहती है कि मुझे लगता है मुझसे गुनाह हो गया है, आप दुआ करें कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। तो नानी कहती हैं, अगर मैं, मेरी इतनी सुनने वाला होता अल्लाह तो मेरे बच्चे इस तरह से लड़ नहीं रहे होते और मैंने पता नहीं क्या गुनाह कर लिया है। तो वो अपने से ही वो मतलब वो हुई है कि भाई मैं भी इस तरह से गुजर रही हूँ चीज़ों से। और फिर पूछती हैं कि भाई तुमने क्या गुनाह किया, तो वो जो है ना कहती है कुछ नहीं करके चली जाती है और बात नहीं बताती है। फिर यहाँ पुलिस वाला ताहिर जो है ना उनको मशल के फादर को बता ही देते हैं। फाइनली उन्होंने बता दिया कि भाई आपकी बेटी जो है ना पिल्स लेती थी, मतलब आप देखें डॉट्स खुलते जा रहे हैं, कहाँ से कहाँ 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 चीज़ें अब अब क्लियर होती जा रही है कि भाई वो तो दवाइयाँ लेती ही थी और जो है उसके रूम से बहुत सारी मतलब शीशी मिली हैं, बॉटल्स मिली हैं। एंड बोलता है कि अपनी वाइफ से पूछो और कहता है मुलजिमा के उस पर मतलब पिल्स मुलजिमा ने नहीं ख़रीदी थी, आपकी बेटी ने ही ख़रीदी थी, इस तरह की बात उनके सामने रखता है। तो ये थोड़ा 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 रास्ता खुलता जा रहा है और हम जो है ना आहिस्ता आहिस्ता पहुंच रहे हैं कातिल की तरफ। तो फिर महरीन जो है ना वो टीवी देख रही होती है और फिर उसे ऐसा महसूस होता है कि मिशेल जो है ना जैसे आके उसका गला दबा रही है। ज़बरदस्त सीन है, बहुत ज़बरदस्त सीन है। और गला दबा रही है और वो ना एकदम देखती है तो कोई नहीं, और वो डर के जो है ना सोफे के दूसरी तरफ जाके बैठ जाती है। और फिर वो देखती है कि मिशेल वहाँ बैठी है, मिशेल वहाँ बैठी है और कहती है कि डर गई। तो महरीन कहती है कि तुम तो मर गई थी। तो मिशेल कहती है ये तुम्हारी ख्वाहिश थी कि मैं मर जाऊं। महरीन कहती है नहीं मैंने नहीं मारा तुम्हें। मिशेल कहती है तुम्हारी नफ़रत ने मार दिया, तुम मुझे मारना चाहती थी। तो वो जो है ना, क्योंकि ये इतनी इन दो नफ़रत थी एक दूसरे से, इस तरह से उसकी अपनी नफ़रत जो महरीन की उस पर जो गुस्सा रहता था, क्योंकि उसकी वजह से सब इस पे हंसते थे, इसके फादर के लिए बोलते थे और वो चीज़ उसको चुभती थी, तो वो जो नफ़रत थी ना उसकी, उसका फ़ायदा किसी तीसरे ने उठाया, लेकिन उसकी नफ़रत जो है ना रीज़न बनी है इसकी, इस इसका लड़ाई जो थी मिशेल की, क्योंकि वो जो कम इनको कंपेयर किया गया उसकी बेस पे, और ये इसकी नफ़रत थी क्योंकि इसका हमेशा इसके बाप के नाम से अगर छेड़ा गया तो उसको नफ़रत सी हो गई थी। वो उसके वो लिखती थी कि मुझे इससे नफ़रत है और वो उसके साथ मतलब रहना नहीं चाहती थी, तो उस वजह से सिर्फ के फादर के नाम की वजह से उसके फादर को लेके चीज़ बोली जाती थी। तो तो फिर एक असवद की आवाज़ सुनाई देती, जैसे वो मिशेल को आवाज़ दे रहा है, और मिशेल कहते हैं देखो असवद मुझे आवाज़ दे रहा है, तुम्हें आवाज़ नहीं दे रहा है और मुझे बुला रहा है, ऐसे कहती है। और कहती है असवद को, जैसे जवाब दे रही है मशेल, ये सब महरीन सोच रही है कि मशेल जवाब दे रही है और असवद को बोली, असवद मैं यहाँ पर हूँ महरीन के पास हूँ करके। और इस तरह फिर असवद उतर के आ रहा है और महरीन देखती है असवद आ रहा है और वो उठ के खड़ी हो जाती है और वहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो ये बहुत ही मतलब हाईलाइट मतलब सीन आप कह सकते हैं आज की एपिसोड का, जहाँ पे ये बात और और क्लियर होती हुई दिखी है कि कोई तीसरा है जिसने नफ़रत का फ़ायदा उठाया है और महरीन ने नहीं मशल का कत्ल किया है, ना ही मशल ने सुसाइड किया है, ये कोई तीसरा है जिसने इसका फ़ायदा उठा के उसका कत्ल हुआ है। तो ये चीज़ क्लियर होती हुई, लेकिन जो प्रोमो है ये और ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसमें असवद जो है वो महरीन पर गुस्सा हो रहा है, हो रहा है क्योंकि वो ज़ाहिर सी बात है अभी तो क्लियर नहीं हुई है ना चीज़ तो वो बहुत गुस्सा हो रहा है और शगुफ्ता जो है ना महरीन को मारने जाती है फ्लावर वास से और जो है ना असद महरीन से करे, ये सब ये कैसे जुड़ेंगे ये तो एपिसोड में ही देखेंगे, लेकिन जो प्रोमो में छोटे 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 सीन दिखाएँ और असद महरीन से कह रहा है माफ़ी मांगने मांगने और महरीन साले से कहती है कि माफ़ी मांग ली। असद महरीन से फिर कहता है कि तुम्हारी वजह से जो है ना मशेल मरी है। महरीन कहती है आपकी वजह से भी मर सकती है, तो उस पर क्वेश्चन करती है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है देखना। और शगुफ्ता कहती है जिस तरह से ए, हो मैं बदला लूँगी, मतलब उन्हें बदला लेना है क्योंकि उनकी बेटी गई है तो वो अपनी जगह सही खड़ी हैं। जहाँ वो कुछ वीक पहले मुझे बहुत गलत दिख रही थी, मुझे ऐसा लगता है बिला वजह महरीन पे ही जा रही हैं, इल्ज़ाम लगा रही हैं, जो कि अभी भी गलत ही था क्योंकि उनको एक्चुअल कातिल नहीं पता है और वो हवा में तीर छोड़ रही थी और महरीन पे जा रही थी। लेकिन एज ए मदर देखो तो उनका उनका वो वजह है गुस्सा, नफ़रत, जो जो वो समझ रही हैं महरीन ने ही किया है उनकी बेटी, क्योंकि उनकी बेटी गई है, उन्होंने खोया है। और वो कह रहा है कि जिसकी वजह से भी मेरी बेटी की जान गई वो ताहिर भी उससे ऑब्वियसली बदला लेना चाहता, गुस्सा है। और असवद जो है ना अपने कोई थप्पड़ मार रहा है और जो कि मुझे बड़ा अच्छा लगा है क्योंकि बिना जाने बिना समझे किसी पे अपना गुस्सा अपनी नफ़रत नहीं उतारनी चाहिए और समझना चाहिए महरीन को, उसे भी माना वो नहीं बोल रही है तो there is a way to ask, but anyways मगर वो थप्पड़ अभी खा रहा है क्योंकि उसके लिए बाद में जब चीज़ें सामने आएंगी, क्लियर होंगी, तो ये सब कितना रोने वाले हैं, कितने कितना अपने आप से इनको और इनका गिल्ट बढ़ने वाला है कि इन्होंने क्या किया है। अभी उसे किस बात का गिल्ट है वो तो एपिसोड में पता ही चलेगा, लेकिन आगे जब और चीज़ें सामने आएंगी तो इसका गिल्ट और वो होगा कि भाई इससे मशल भी गई, महरीन भी इस तरह फंसी और किसी तीसरे ने फ़ायदा उठाया। तो बहुत इन तीनों के लिए बुरा भी फील होता है कि ये तीन लोग जो तीन दोस्त थे, उनके बीच किस तरह से बड़ों की वजह से, दूसरों की वजह से एक कड़वाहट आ गई और फिर उसका उसका उनको ही किस तरह से भुगतनी पड़ी सज़ा। तो ये देखने वाला है इंटरेस्टिंग ड्रामा है। अब आप बताइए आपको कैसी लगी आज की एपिसोड और आपको कौन लगता है कातिल है? क्योंकि कातिल का चेहरा आहिस्ता आहिस्ता आ गया है। जिन्होंने शायद पहले नॉवल पढ़ी हो या पहले से जानते हों स्टोरी उनके लिए तो क्लियर होगा, पर हम जैसे लोग जो बहुत से हैं, जो सिर्फ़ एपिसोड एपिसोड दर एपिसोड चलते हैं, उनके लिए भी क्लियर होना शुरू हो गया है। तो आपको कौन लगता है कौन है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए और देखते देखते रहिए Hum Kahan Ke Sachay Thay every Sunday on Hum TV and keep watching GlitzVisionUSA for more updates, reviews and news, and don't forget to subscribe our channel.
Hi, I am Nia Sharma and you're watching me on GlitzVisionUSA.